हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लेकर आए हैं आरआरबी जूनियर इंजीनियर 2019 का कितने फॉर्म अभी तक फिल करे जा चुके हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कहां से कितने फॉर्म फिल करे जा चुके हैं। ये वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है twenty first of January 2019 and ये जो भी डेटा है मैंने रिसेंटली वेरीफाई किया है सारा, तो जितनी भी मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा वो up to twenty first of January 2019 तक का होगा। इसके बाद में हम ये जानेंगे कि कहाँ से कितने फॉर्म फिल किए जा चुके हैं, ये पता कैसे चलेगा। और आपको फॉर्म फिल कर लेना है 25 या 26 से पहले ही। रीज़न बीइंग कि आपकी जो वेबसाइट आरआरबी की होगी, जिस जोन से भी आप फॉर्म फिल करेंगे सारे जोन से आपकी वेबसाइट जो है लास्ट टाइम पे बिजी चलेगी। Most of the students have not fill the form, they will fill at the last time. तो लास्ट टाइम मोर चांसेस हैं आपके कि वेबसाइट जो है बिजी चलेगी। कितने नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स ने अप्लाई किया है अभी तक वो आप ऐसे वेरीफाई करेंगे, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन आईडी आता है और रजिस्ट्रेशन आईडी के शुरू के चार डिजिट आप स्किप कर दीजिए, बाकी जो भी नंबर आपको मिलेगा वो आपका उस जोन से एप्लीकेंट नंबर होगा। एप्लीकेंट नंबर आप मतलब उसका कि आप इतने नंबर के कैंडिडेट हो इस जोन में अप्लाई करने के लिए। ऊपर वेबसाइट का आप जोन देख सकते हो कि ये मुंबई का जोन है और मुंबई का जो भी जोन है वहाँ से अभी तक two lakh two thousand one eighty seven students ने अप्लाई किया है अभी तक। तो देखिए अब नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स की हम बात कर लेते हैं। Twenty first of January two thousand nineteen तक का ये डेटा है। रेलवे जोन आप देख सकते हो यहाँ पे कोलकाता, कोलकाता में एक लाख चार हज़ार दो सौ नब्बे इतने कैंडिडेट्स ने अभी तक अप्लाई किया है। नंबर ऑफ़ सीट्स आप देख सकते हैं कि इस जोन में कितने नंबर ऑफ़ सीट्स हैं। उसके लिए हमने पहले एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहां से आप देख सकते हैं कि किस जोन में कितने नंबर ऑफ़ सीट्स हैं और आपको प्रेफरेंस किस अकॉर्डिंग भरना है वो सभी आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए RRB Mumbai है, यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स ने अप्लाई किया है। उसके बाद में इलाहाबाद, चंडीगढ़ और आगे देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा Chennai one lakh eighty one thousand approx, Bangalore ninety one thousand, Secunderabad one lakh thirty two thousand, Ajmer fifty two thousand, RRB Gorakhpur it is forty two thousand, आरआरबी जम्मू और you can say Srinagar, Jammu and Srinagar is the name of this. तो आरआरबी जम्मू एंड श्रीनगर यहाँ से 24,000 एप्लीकेंट्स ने अप्लाई किया है। आरआरबी गुवाहाटी, गुवाहाटी से 30,000 ने, आरआरबी भोपाल से 34,746 एप्लीकेंट्स। नेक्स्ट है आपका आरआरबी बिलासपुर से 32,000, आरआरबी रांची से 24,000, आरआरबी अहमदाबाद से 42,000, आरआरबी पटना से 22,000, आरआरबी भुवनेश्वर से 35,000, आरआरबी तिरुवनंतपुरम से 34,000। अब देखिए मालदा मैंने स्किप इसलिए किया है, मालदा, सिलीगुड़ी और मुजफ्फरपुर। चार दिन पहले का जो स्टेटस था उसमें सबसे कम जो फॉर्म फिल करे गए थे वो मालदा के थे, लेकिन इस टाइम का स्टेटस ये है कि मुजफ्फरपुर में सबसे कम एप्लीकेंट्स ने अभी तक अप्लाई किया है। तो according to number of seats आप अप्लाई कर सकते हैं और जो भी आपको जोन सेफ है according to number of seats आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक का डेटा।